I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.
Hello guys and welcome back to my channel. आज का जो टॉपिक है वो गौलोचन के ऊपर है, जिसे हम गोरोचन भी कहते हैं, गौलोचन भी कहते हैं। ये एक पित्त की गठान होती है, यानी एक पित्त की गोली होती है। जैसे अपने शरीर में खाना पचाने वाले तेज़ाब को हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं, वैसे ही गौ माता के शरीर में हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। वो जो नेचुरल होता है वो नेचुरल डेवलप्ड होता है, जैसे अपने नेचुरल डेवलप्ड होता है वैसे उसी के पेट में डेवलप्ड होता है। तो जब इसकी मात्रा बढ़ जाती है, जैसे अपने पेट में पथरी हो जाती है, स्टमक में जो गॉल ब्लैडर में जो पथरी हो जाती है जिससे हम कहते हैं, तो क्या होता है जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड की मात्रा बढ़ती है, जब उसमें उसकी क्वांटिटी में इंक्रीमेंट आता है, तब वो एक गठान सी बन जाती है, क्योंकि वो लगातार वहाँ ड्रॉप होता रहता है। आपके गॉल ब्लैडर में लगातार वो ड्रॉप होता रहता है, ड्रॉप होते होते उसमें एक गठान सी बन जाती है। तो अगर उस गॉल ब्लैडर का आप ऑपरेशन करवाते हैं, पेट की पथरी का ऑपरेशन करवाते हैं, तो डॉक्टर क्या करते हैं, आपकी पित्त जो थैली होती है यानी गॉल ब्लैडर जो होता है उसको निकाल के अलग कर देते हैं। फिर आपका लिमिटेड खाना हो जाता है और लिमिटेड पीना हो जाता है। सेम चीज़ दोस्तों गाय गौ माता में भी होता है। ये हर गौ माता में नहीं निकलता है, जिसके पित्त में वृद्धि रहती है उसी में ये निकलता है। और गौर गोरोचन होता है, बहुत शुद्ध होता है। इसको वशीकरण के रूप में लिया जाता है, यानी वशीकरण जिसको करना है पद्धति वो कर सकता है इसको। इसके रिजल्ट है, इसका असर होता है। एक पर्टिकुलर मंत्र है जिससे इसको अभिमंत्रित करके फिर उसको धारण किया जाता है, और एक पर्टिकुलर समय में, यानी मीन्स जैसे समय इन the sense के एक चंद्र ग्रहण में या सूर्य ग्रहण में या उसके अलग अलग समय है, उसका मुझे इतना आइडिया नहीं है। वो बहुत ही प्योर और बहुत ही मेरिकल चीज़ कहते हैं उसे, क्योंकि उसके असर बहुत हैं। और ये पित्त की थैली में रहता है गौ माता के, और हर एक गौ माता में नहीं निकलता है, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। प्रश्न ये उठता है मिलता कैसे? इस वजह से क्या होता है, कुछ लोग जो होते हैं वो गौ माताओं को मार देते हैं और उसको उनकी पित्त की थैली में देखते हैं तो नहीं मिलता है। तो ये क्या होता है, इनकी जब नेचुरल डेथ होती है, जब गौ माता अपना नेचुरल शरीर त्यागती है, उसी के बाद ही आपको ये नेचुरल चीज़ मिल सकती है, वैसे नहीं मिल सकती है, और हर एक गौ माता में नहीं रहता है। तो मेरे पास जो है वो ओरिजिनल है, हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक है। अलग अलग गौशाला है जिनसे हमारा कांटेक्ट है और सौ प्रतिशत शुद्ध है। उसकी पहचान गोरोचन की ये है कि उसमें गंध बहुत आती है, मतलब उसकी खुशबू नहीं कहते हैं, गोरोचन में कभी भी खुशबू नहीं आती है, उसकी गंध बहुत आती है। अगर आप उसको नाक के पास भी नहीं लाएंगे ना तो इतना बुरा गंध आएगा कि आप उसको सहन नहीं कर पाएंगे। बहुत बुरा गंध आता है, क्योंकि वो पित्त है, वो एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड का गोली है जो आपने गौर गोरोचन के नाम से और गोरोचन उसी को कहा जाता है। तो जो मेरे पास है उसका मैं आपको बताता हूँ कैसा दिखता है। तो ये है वीडियो, तो ये है गोरोचन। इसको, इसकी गठान बना के रखते हैं हम लोग, इसको सुखाना पड़ता है। सुखाने के बाद ये एकदम ठोस सा हो जाता है। ठोस होने के बाद इसको अलग-अलग हमें इसमें छेद करने पड़ते हैं, जिससे जो अंदर की एयर होती है वो बाहर आ जाए और इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा रहे। ये जितना भी आप देख रहे हैं ये ओरिजिनल गोरोचन है, मेरे पास अवेलेबल है। और स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा, उस पर आप व्हाट्सएप करिए, जितना चाहिए आपको उतना मिलेगा। लिमिटेड क्वांटिटी है मेरे पास क्योंकि ये ज़्यादा नहीं आता है और ये गौ गौशालाओं से मिलता है हमें जब नेचुरल डेथ होती है, और ये गवर्नमेंट की देखरेख में रहता है। कभी-कभी इनको बच्चों को भी देते हैं, छोटे जो बच्चे होते हैं उसको उनको भी दिया जाता है दूध में घोल के घुटी के रूप में, और बहुत ही ज़रा सी मात्रा दी जाती है। तो गोरोचन आप हमारे यहाँ से ले सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं बिना किसी हिचकिचाहट के। कंडीशन एक ये रहेगा कि ये रिटर्न नहीं होगा। रिटर्न इसलिए नहीं होगा क्योंकि अगर आपको पहचान है कि आप इसकी पहचान कैसे कर सकते हो, आपको खुद हमारे पास आना पड़ेगा। एड्रेस वगैरह ये सब है वो आप हमें गूगल पे सर्च कर सकते हैं। श्री भृगु आयुर्वेदिक मंदिर, ये मेरी फर्म का नाम है, ये आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ये सब डिटेल मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था वीडियो गोरोचन के ऊपर, कैसे पहचाने, कैसे क्या होता है। उसकी सिर्फ एक ही पहचान है कि उसकी पित्त की गठान होती है वो, और पित्त में बहुत ही बुरी गंध आती है, बहुत ही असहनीय गंध आती है जो आप उसको सहन नहीं कर सकते हैं। तो ये इसका पहचान है। सबसे अच्छी बात यह है कि आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, आगे भी करते रहिए। मुझे मोटिवेट मिलता है इससे, आप लोग जितना सपोर्ट करते हैं उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, जिससे मैं आगे और इंटरेस्टिंग वीडियोस ला सकता हूँ। आगे जो वीडियोस आएंगे वो भी असली नकली पहचान पे ऊपर है, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। I hope you like this video. तब तक के लिए बाय।